So here we go, चलते हैं हम लोग, और आज बहुत important class है, which is very important for us, हमारे लिए बहुत बहुत जादा जुरुरी है यह सब So, सवाल ये है, आज मैं जो आप लोगों से बात करने जा रहा हूँ, आज की class है basically 1% formula So, हमारे सामने बहुत से challenges आते हैं daily life में, मेरे पास बहुत से question आते हैं, कि सर हम देर तक पढ़ना चाहते हैं, नहीं पढ़ पा रहे हैं, answer लिखना, newspaper पढ़ना, बहुत कुछ आप अपनी life में करना चाहते हैं और यह age होती है, कई कल बच्चों ने का एकसर, conceptor के बच्चों ने का एकसर, schedule नहीं manage हो पा रहा है, time नहीं manage हो पा रहा है, यही 24 घंटे topper के पास भी हैं, वो बहुत अच्छा काम करेगा, जनरली हम देखेंगे कि वो topper बनके निकलेगा, और यही जो 24 घंटे हैं, वो ऐस बच्चों के पास भी हैं, जो इसमें अपने time को खराब कर लेंगे, तो आखिर, जिन्दगी में किसी भी change को change करना है, आप मा लिजे, आज आप UPSC की preparation करने आए हैं, आपका एक background होगा, जहां पर यह बताया जा रहा है कि आप कमजोर रहें पढ़ाई में, आपने कभी output दे पाएंगे, कैसे आप अपना बहतरीन कर पाएंगे, तो life में जब भी आपको change करना हो, आपका अतीत क्या है, इससे कोई मतलब नहीं है, आपका past कैसे कोई मतलब नहीं है, और हमें अपने आपको change करना होता है, और जब यह change होता है, तो change एक बहुत बड़ी energy की requirement करता ह तो क्या वास्तों में ऐसी चीजें हैं कि हम अपने अंदर बदलाव ला सकते हैं, कल तक हम एक mediocre student रहे हैं, ठीक है, कल तक हमारे पास कोई बहुत life का aim नहीं था, या हमने कुछ काम किया और इसमें नहीं कर पाए, हम fail हो गए, तो क्या वो एक या दो failure पूरी जिंदगी भर क आज इस class में मैं आपसे करने जा रहा हूं, वो सभी strength, खास दोर पे conceptor के बहुत से strength आपको पता है, कि हमारे academy में हम skills और education दोनों पर बहुत जादा focus करते हैं, मैं एक NLP trainer हूँ, Neuralinguistic Programming trainer हूँ, आप मोझे geography कैसा पढ़ाता हूँ, economy कैसा पढ़ाता हूँ, इसमें आप लग जीत कर निकलें, जहां जीतना आपके लिए एक आदत का हिस्सा बन जाए, और अपने अंदर परिवर्तन लेकर आ सकें, मैंने अपने जीवन में हजारो हजारो स्ट्वेंट के पर experiment कियें, सिर्फ किताबे पढ़कर बात नहीं कर रहा हूँ, और मैंने उनके जीवन में कई कई बार कई इस तरों पर किया है, तो आज मैं उसके बारे में बात करने जा रहा हूँ, कि हम इन चीजों को कैसे कर सकते हैं, क्या हमारे पास segments available हैं, और क्या आप अपने अंदर परिवर्तन लेकर आ सकते हैं, तो ये बहुत ही important हमारे लिए, बहुत ही महत्तपूर है हमा देखना चाहते हैं, लेकिन बहुत बार सोचा है, नहीं कर पा रहे हैं, exercise शुरू नहीं कर पा रहे हैं, योगा नहीं शुरू कर पा रहे हैं, meditation करना चाहते हैं, time change करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं, answer rating करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं, घंटों पढ़ना चाहते ह नहीं हो पा रहा है, addiction से छूटना चाहते हैं, नहीं हो पा रहा है, तो basically जो है, वो आज मैं बात करूँगा कि अगर अपने अंदर बदलाव लेकर आना चाहते हैं, तो पहली बात मैं आप से करूँगा हमकी बदलाव क्यों नहीं कर पा रहे हैं, दूसरा हम बदलाव कैसे कर स सकते हैं और तीसरा आप कहां फस्ते हैं तो ये तीनों चीज़ें आपकी जिंदगी में एक बहुत ही fundamental सुधार लेकर आ सकती हैं तो चलिए हम उसी सुधार के बारे में बात करते हैं और आगे बढ़ते हैं लेट से स्टार्ट सवाल है कि हम सब कुछ जानते हैं हमने डिसाइड किया अब हम पढ़ाई करेंगे घंटों पढ़ाई करेंगे तो कौन तुम्हें रोक रहा है, क्यों रोक रहा है, और क्यों रोकता है तुम्हें, तुम सुबह जल्दी उठना चाहते हो, अलाम लगाते हो, नहीं उठ पाते हो, अभी बच्चे ने लिखा, मैं सुबह नहीं उठ पा रहा हूँ, आप पढ़ा ही करना चाहते हो, लेकिन पत कराना चीज करूंगा आप नहीं कर पाते हो या नहीं आपको लगता है कि किसी का वेट जादा हो रहा है बढ़ रहा है तो नहीं मुझे इसको वेट को कम करना है नहीं कर पाते हो और यह मेरे साथ भी लगातार होता रहा है खुद पर मैंने एक्सपरिमेंट किये 1% improvement और 1% downward दोनों करके देखा और जो result निकल कर आया वो चीज़ें आज मैं आपसे बताने जा रहा हूं और इसके बाद अब अपनी life पर control कर पाओगे शुरुबात करते हैं कहानी की और शुरुबात होती है और वो होता हूँ सबसे बड़ी गलती हो जाती है माइन बहुत ही अलग तरह का गेम खेलता है जब तक माइन का गेम नहीं समझोगे तब तक कभी भी उसमें कोई improvement नहीं कर पाओगे तो सबसे पहले जो तुम्हारा दिमाग होता है वही तुम्हें रोकने का काम करता है जैसे ही तुम इसे किस 11 बजे वैसे रिलाक्स नीद आ जा रही है 12 बजे अब तुमने देखाओगा बहुत देर रात तक तुम्हें नीद नहीं आती है तुम्हें एक anxiety सी रहती है तुम्हें नोटिस करके देखा होगा और तुमने कई बार सोचाओगा घर जाने के बाद में गंटे रेस्ट तुमने देखाओगा तुमने देखाओगा उस दिन कुछ खास disturbance create होती है तुमने देखाओगा तुम्हारा दिमाग जान बूच कर अच्छा कोई web series आई है क्या दस मिनट बैट के देख लेते हैं तुमने देखाओ पूरे दिन भर तुमने उस पर planning करने में तुमने बहुत अच्छान हो रही है और इस बात को सोचते सोचते तुम्हारे अंदर बहुत से changes आने लगते हैं अब सवाल है कि क्यूं होता है यह जान लो यह सारी चीज़ों तुमने अनभो कि होंगी लेकिन आज मुसका reason बताऊंगा कि ऐसा होता क्यों है इसके पीछे सबसे important reason है कि हमार करने दिमाग को बहुत धेड़ सारा काम करना होता है तुम्हारी जानकारी के बिना भी हमारे शरीर में बहुत काम माइंड करता है हमारा brain जो इसको control करता है और brain की एक आदत होती है वो basically जो है वो power saving mode पे काम करता है यह power save करता है हमारा ठीक है इसमें बहुत से ऐसे काम होते मोबाइल में हमारे पास स्मार्टफोन होते हैं तो इंटलिजन्स में वो जैसे क्या होता है लाइट जादा होती है तो ब्राइटनेस कम जादा आजकल आने लगए happiness screen हम लोग कहते हैं इसी को तो इसी किलम पैसे देते मोबाइल में और आपने आप से बेसिक गलती क्या हो जाती है जब आप टाइम टेबल बनाते हैं अगर जहां जहां मेरे से एगरी होते जाए मुझे बताते जाएगा आज लाइफ में कोई भी हमें एक चेंज करना है फॉर एक्जांपल आप यूपी असी में मेरे कॉंसेप्टर बैच में अचानक से आपक कि अब सदेन चेंजस करना चाहते देखते जाएगे आप सदेन चेंजस करते हैं अब यहां पर बहुत बड़ा परिवर्तन आप करने की चक्कर में आते हैं तो अचानक से जो आप टाम टेवल बनाते हैं सुबह मैं जो है वह है वह नहीं चाहओं गाज दोग। शे बज़े जाएगा and you create a lot of do list तो हम लोग उसको generally क्या होता है do list बोलते हैं हम time table बोलते हैं पूरी दुनिया इसी बीमारी की करना शुरू कर देते हो और अचानक से ब्ड़े परिवरतन करते हो अचानक से लगता है यही मेरा होड़र यह का DO it मैं अभी तक भी इस में बन पॉटा लेकिन अभ आगक आध ऑनी देखा दीका मोटिवेशन लेक्टर देखते हो, खुब किताबे पढ़ते हो, दो-चार दिन एक दम जोश में रहते हो, यार, लेकिन नोटिस कियोगा, चार-पांस दिन बाद अचानक से वो टाइम टेवल फॉलो नहीं होता, शरीर में कुछ अजीब से चेंज़े होते हैं, नीद जादा आने लगती है, थकान लगने लगती है, बोरियत उल्चन, ऐसे दर लगता है, इसे मालो अभी एक घंटे बाद पढ़ने का टाइम है, तो अभी रेस्ट का टाइम में लंच किया थोटे दिर रेस्ट करेंगा, अचानक से तुम्हें ज़्यादा थकान लगने लगती है, ओ अजीब से धड़कने बढ़ने लगती है, ओहो, दो बजने वाला है, पढ़ने का टाइम होने वाला है, ये सब कुछ हो रहा होगा, तुम्हें कभी सोचा नहीं कि क्यों होता है, एक्चुली में जैसे ही, हम जब चेंज करें, हमें सिखाया जाता है, आपको आग लगा देन है, वो घबरा जाता है, अरे बाप, रे बाप, ये तो हमसे धेर सारी एनर्जी की डेमांड करेगा, और उसको क्या है, उसका पहला फर्ज यही है, कि आपकी पावर से आपकी जो आपकी जानकारी के बिना अक्टिविटी आपकी बॉड़ी में चल रही है, आपका हार्ट प पावर को वहाँ देना है, जो एसेंशियल है, तुम्हारी लाइफ तुम्हें जिंदा रखने के ज़रूरी है, अब अचानक से तुमने क्या किया, माइंड को धेड़ सारे इंफोर्मिशन दे दी, उसको बला कि यह बहुत बड़ा चेंज आना है, और एक बहुत ही एलियन जतने दे दिया, तुम बजे तक सो commandments अट ऐसे, आचानक से बॉड़ी को तुमने छे बजे जगा दिया, तुमने देखा होगा, अचानक से जब हम चेंज करते हैं, हमारे हमें constipation हो जाता है, पल सानस वैजव कि बलेट ऑगर आपको constipation हो जाता है, आपकी बλड़ी करेंगे आपका जो blood circulation आपका जो BP है blood pressure वो चेंज हो जाएगा आपका तो आपकी body जो है क्यों कि suddenly घबरा जाती है अब इसमें क्या करता है जो आपके अंदर आपने struggle पैदा कर लिया आपने उसको डरा दिया और वो क्या करता है और बापरी ये तो मेरे से बहुत energy required कर रहा है यह अचानक से कुछ कर रहा है जिससे मुझे बहुत नुक्सान हो सकता है उसको यह message जाता है और वो क्या करता है अंदर ही अंदर आपको oppose करना शुद। है वो oppose करना शुरू कर देता हैं तो यह ये चीज़े जो होती हैं, ये आप समझ नहीं पाते हैं, मेरे साथ एक्सर होता था, क्या होता था कि जब मैं कोई अब एक लंबे समय के बाद में काम में फस गया, अब एक्सराइज करूँगा, बार-बार, ये मेरे साथ कई बार हुआ, मैं डारी में लिखता था, तो दो-तीन दिन एक्सराइज किया, एक्सराइज बढ़ियां से बहुत मेहनत के साथ, एक्सराइज पुरा बर्न आउट किया खुद को, तीन-चार दिन माद मैं देखता था कि मुझे या तो cold हो जाता था या मेरे को कोई pain हो जाता था, या कोई fever आ जाता था मैं एक्सर देखता था, तो मैं ये समझ नहीं पाता था कि रहा इसा क्यों हो रहा है, कि कई बर कहता था, रहे मेरी किसमत ही खराब, यार मैं कोई काम शुरू करता हूँ, तो मेरे से नहीं हो पाता, ये क्या disturbance बार-बार क्यों आती है, मैं कोई चीज कांटीनिव नहीं कर पा रहा हूँ, जब मैंने इस पर study शुरू की, तब मुझे पता चला है, मैं तो अपने brain को, body को डरा रहा हूँ, उसको fear कर रहा हूँ, वो energy saving mode में चला जा रहा है, और वो मुझे कभी भी output नहीं दे रहा, तो, इस trend के disaster create करने जा रहा है, बहुत बड़ी problem होने जा रही है, तो यहां पर क्या होगा, यह disaster से बचने के लिए, हमें क्या करना होगा, what to do, हमें एक formula अपनाना होगा, दिमाग को पता ही मत चले दो कि हम कोई change कर रहे हैं, ठीक है, उसको तुम्हें थोड़ी देर के लिए धोखा दे से एकते हों तुमने suicide कर लेते हैं, mind इतना powerful होता है, ठीक है, ऐसी ऐसी स्थितिया होती है कि मनुष्य असंभव को कर दिखाता है, और कई बार सब कुछ होते हुए अपनी जिंदगी को त्याग देता है, जो है अपनी suicide कर लेता है, यह mind बहुत powerful होते है, इसके game बहुत powerful होत है कि आदत जो होती है, उसी को हम लोग कहते है, 1% magical formula, James Clear ने इस पर बहुत सी बाते की हैं, हमें क्या करना होता है, simply, इसका जो formula होता है, बहुत चोटा, आपको अपने अभी system में कोई बहुत बढ़ा change नहीं करना है, बस थोड़े-थोडे improvements करने हैं, change नहीं करना है, we are not going to use word change, we are going to use word improvement, हम जो है improvement word use करेंगे, तो जब हम improvement का मतलब होता है कि same चीज से यल रही है, हम इसमें बहुत थोड़े-थोडे changes करेंगे, और मैंने बहुत से जो चीजों को पढ़ा जब इस पर research किया, so यह बहुत ही powerful factor है, जहां mind को यह लगे ही नहीं कि तुम कुछ इससे तो वह कहता है, अगर आप 1% daily की उन्नती करते हैं, तो in a prolonged period आएक लंबे समय में 37% आप improve कर जाते हैं, यह लिए 37% आपकी improvement हो जाती है, अगर आप सिर्फ डेली एक दिन में सिर्फ एक छोटा सा सुधार कर लेते हैं, एक छोटी सी improvement कर लेते हैं, छोटी सी improvement, माल लिजे आठ वजे सोने की आपको, उठके आने आजाता है, आप 8 a.m. उठते हैं, for example, आप simply 7.45 पर उठ गया है, बस 15 मिट कुछ नहीं है, बोडी को कोई बहुत जादा जर्क नहीं आएगा, आप सड़नली टाम टेबल कैसे बनाते हैं, मैं 8 बजे उठता हूँ, कल से मैं 5 बजे उ एक ही दिन में हम आर्नॉड सौजनेगर बन जाना चाहते हैं, एक ही दिन में हम बिल गेट्स बन जाना चाहते हैं, एक ही दिन में हम आइंस्टाइन बनना चाहते हैं, इसी वज़े से हम परिशान हो जाते हैं, और इसी वज़े से आपका दिमाग आपकी सक्सिस को क्या होता जाता है कि आपके अंदर अगर motivation है, आग है तो आप कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन हमें यह नहीं बता जा सकता है, वो कुछ भी कैसे कर सकते हैं, पूरे दुनिया बता सकती है, yes, you have fire, हमें successful लोगों की story बताई जा सकती है, कि वो गरीबी में जिया था, वो अमीर बन गया, वो असफल था, सफल हो गया, बट इसके बीच में यह नहीं बता जाता, कैसे करना है, ठीक है, हमारा दिमाग तो इतनी energy को जो है, वो यूजी नहीं करने देगा, अपोस करेगा, तो इसी के लिए सबसे बड़ी बात है, James Clear इसको कहते है, the aggregation of marginal grain, ठीक है, इसको हम लोग बोलते कोई भी चीज आप चेंज करना चाहते है, माली जे, आप अपने shoulder, chest को अच्छा करना चाहते है, आप push-ups करने, तो मेरी आदत थी क्या होता था, तो मैं 100 push-up की मैं 100 push-up की मैं 100 push-up करूँगा, अब पता चला की आदत तुमने 2-3 महीने से exercise छोड़ रख की है, अचानक से 100 push- जब भी नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है, और फिर down हो गया, wear and tear हो जाती थी, जल्दबाजी में ज्यादा करने की चकर नहीं, 100 करना है, मुझे 100 पूरा करने है, उस चकर में क्याता है, कोई muscles wear and tear हो जाती थी, अभी भी pain होता है इस तरह का wear and tear होने की वज़े से, अब नतीज करके, आप काफी कुछ अच्छा कर सकते हैं, लेकिन जैसे हम भी जब gym जाते थे तो यही होता था, अरे वो 50 push up एक बार में माल लेता है, 40 तो मार नहीं है, 40 क्यों, ददस के 4 set क्यों नहीं कर सकते, इस तरह से हम अपने छोटी छोटी चीजों में बहुत improvement कर सकते, ठीक है, ह जोश में कि नहीं कर लोंगा, छठे दिन बॉडी कह रही है, प्रभू, इससे पहले पराठा दबाते थे, अब तुम्हारी हालत होगे, अब तुम आप शूप खाली पी रहे हो, बिना नमक का, तो हो गया बाई साब, बाद में गया, बॉडी खुदी रिलेक्टेंट करने लगती है, टेस्ट और मांगने, और क्रेविंग होती है, कोई किसी को खाते बदे क्या और क्रेविंग होती थी, तो किसी नो मुझे बताए कि कुछ नहीं करना है, आप चार रोटी खारो, साढ़े तीन से शुरू कर दो, थोड़ा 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 करके आँटे में यहां पर इसको हम लोग बोलते हैं, और अगर आज तुम यह बात सीख पाए, तो आज आपको ऐसे फंटामेंटल दूगा कि बिना अपने बॉड़ी को एक्सेशन किये, बिना अपने उपर एक्सेशिव प्रेशर डाले, आप अपनी लाइफ में बहुत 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 ज़ ज़्यादा देख लेता हूँ, एक वेब सरीज ज़्यादा देख लेता हूँ, एक एपिसोट जादी देख लेता हूँ, तो आज समयẩमतु तुरंत आपके इंदर कोई चेंज नहीं आएगा, आज थोड़ा से कैलोरी एक लटड़ू और खीज देता हूँ, बिनिस लेक्ष तो ऐसा करके आप अपनी लाइफ में for a long period, लंबे समय के बाद, आप एक बहुत बड़ा improvement करते हैं, बहुत बड़ा, ये दुनिया को दिखाई पड़ता है, basically successful लोग इसी पर काम करते हैं, हमें success story बनाई जाते हैं, ये पूरा जो motivation word है, ये वो false चीजें बताता है, ये वो successful हो एक दिन जब जुड़ते चले गए, compound होते हैं, तो हमारी life में बहुत बड़ा change आता है, यहां से मैं आज आप लोग को बताऊंगा how to make your time table, चीजें क्या होती है, और क्यूं नहीं आप इतना जानने के बाद कर पाते हैं, ये बड़ा जूरी, एक example बहुत अच्छा दिया है और जैसे कि कमरे के room temperature पे बरफ रखी हुई है, ice cubes आती है और ice cube रखी हुई है, तो क्या होता है कि जो हमारी energy होती है, वो किसी change में, आप क्यूं भाग जाते हैं, आप time table बनाते हैं, तो follow क्यों नहीं करते हैं, आपको पता है कि आपको इतने घंटे पढ़ना है फिर भी नह no change नहीं आ रहा है, ऐसे पड़ी हुई है, कोई tension नहीं है, no change, 1% temperature और बढ़ गया, no change, 28% पहुँच गया, no change, 29%, no change, लोग इसको लगते हैं कि अरे, कुछ change ही नहीं हो रहा है, और यही चीज हमें negative हो जाती है, किसी भी बदलाव से पहले, एक plateau of potential आता है, जहां पर एक point ऐस होता है, जहां पर हमें कोई बदलाव होते हैं दिखाई नहीं पड़ता, अरे क्या हुआ अधी रोटी खमकालिया, कौन सा change आ रहा है, एक छोटा सा answer जादा लिख लिए, क्या change आ रहा है, कोई change नहीं है, तो कोई no change आपको दिखाई पड़ा, 30%, बरफ में कोई पिखली नह ACS पहुंचता है, we find ice melt करना शुरू कर देती है, suddenly उसके phase में change आ जाता है, same happen in your career, when you do writing, एक ही answer ज्यादा लिखना है, ज्यादा कुछ नहीं, एक answer daily लिख लेना है, news paper नहीं पड़ पा रहा हो, कोई बात नहीं है, एक editorial खाली पड़ना है, तो वो कोई बड़ा change नहीं दिखा आए पड़ेगा, आप मैंसे कई लोग हतो साहित हो जाते हैं, अरे यार कोई change ही नहीं आ रहा है, यार आए यार, हम उसे किते बच्चों ने कहा, सर वो answer में कोई सुधार ही नहीं आ रहा है, सर कोई change ही नहीं आ रहा है, ऐसे message में बड़े पड़े हैं, सर तीन महीं नहीं हो और उसका नतीजा होता है, नतीजा ये होता है कि हम कुछ भी गेन नहीं कर पाते, जो change आने वाला था उससे पहले हम हार मानकर बैठ जाते हैं, same happened to the bamboo, जानते हो, जब bamboo उगता है तो 5 साल तक ये दिखाई नहीं पड़ता, जमीन के नीचे होता है, ये क्या काम करता है, अप साल तक उपर इसकी कोई growth ही नहीं दिखाई पड़ रही है, ये अपनी जड़ों को मजबूत करता रहता है, मजबूत करता रहता है, आप उप जाओगे, अरे यार ये क्यों नहीं हो रहा है, it takes lot of time, but ये अपना base मजबूत करता रहता है, and suddenly within a few weeks, few weeks, month भी नहीं बार कर So, इसी को बोलते हैं, when you want to some change, आपको अपने fundamentals बहुत strong करने होते हैं, आपको बहुत जबरदस्त काम करना होता है, यही मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि marginal gain क्या होता है, for example, आप आपको मैं एक छोटा सा example देता हूँ, ठीक है, if you want to do improvement, आप change word रहीं करना है, change word जैसे ही use क आपका दिमाग लड़ना शुरू कर देगा, हमें improvement करनी है, हम ऐसा तो नहीं है कि alien है, हम आए हमें बहुत सी चीज़े पता हमें improve करना है, for example, मुझे newspaper नहीं पढ़ना है, आता है, ठीक है, आज मैं आया, ओजांक सर ने खा, newspaper बहुत important है, और बापरे मैंने temptable बनाया, 1.5 hours daily for newspaper, अब आदत है नहीं, दिमाग घबराने लगा, ओ यार, newspaper, interest आहीं नहीं रहा है, अब क्या हुआ घबरात चुरू हो गई, तो मुझे simply क्या करना है, इसको change नहीं बनाना, इसको improvement बनाना, कि कुछ नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं है, relax, मैं बहुत bright student नहीं रहा हूँ, ले यार, एक मिनट का काम है, खतम, तो उसको improvement बताना है, बस थोड़ा सा, आज नहीं पढ़ेंगे, नहीं पढ़ेंगे, नहीं पढ़ेंगे, तो उसको लग नहीं रहा हूँ, तो उसको लग नहीं रहा है, कि तुम कोई बहुत बड़ी अनरजी की मांग कर रहा हूँ, जैसे for example पढ़ने बैठे, रोज हम एक घंटे पढ़ते थे, आज क्या करेंगे, पढ़ने से, जैसे उठने की बारी आएगी, पांच मिनट, सिर्फ 5-6 मिनट ले लिया, एक छोटा सा question लिखेंगे, एक छोटा सा question लिख लेंगे, सिर् 5-6 मिनट, उसको बताना है नहीं कि हम कोई answer writing क one hour answer writing, घबराट होने लगती है, ठीक है, पंदर मिनट लेट से पढ़ने बैठे, प्रकास्टिनेशन किया, ताल मटोल की आदर डाली, ओ यार, पंदर मिनट तो मेरे ऐसी loss हो गए, दिमाग यही calculation करता है, अब यार, 45 मिनट बचे हैं, क्या answer writing करें यार, इसमें कुछ और इस तरह से काम करता है, जो 20 magic principle है, जो यहां पर मैंने आपसे बताया कि इस class में मैं discuss करूगा, तो इसमें मैं basically क्या करता हूँ, जब बच्चे आये, तो बहुत चोटे-चोटे points बताए, कि ऐसे होता है, वैसे होता है, बहुत चोटे-चोटे, उनको लगा यह answer writing में सीधे answer क क्यों नहीं लिखा रहे है, answer writing तो यही हमें पता था था ना कि एक question दे दिया जाएगा, teacher एसे कुछ model answer दे देगा, मैं तो उनको यह तक बताने लगा कि यहां and कहां use करेंगे, प्रिपोजिशन कहां use करेंगे, हम इसमें हुक कैसे करेंगे, हम कहां पर हम कोईसे word का इस्तब writing class हो, मैं हमेशा marginal gain पर ही focus करता हूँ, कि इसको पता ही बच चलने दो कि इसके अंदर कोई बहुत बड़ा change आ रहा है, तो धीरे धीरे principle जब आगे बढ़ते बढ़ते, दसवा principle आया, और जब दसवे principle पर मैंने काम शुरू किया, तब उन्हें एक शेप दिखाई पड़ी, कि आरे यारे आपने कर क्या लिया, हमने तो fundamental समझ लिये, और मैंने answer, जो भी मेरे बच्चे होंगे, वो जानते हों कि मैंने answer लिखने पर मना ही कर दी थी, कि पूरा answer लिखना ही नहीं है, अब घबरा के बोले, हम answer writing class में answer लिखेंगे, मैंने कि आपको simply क्या करना है, आपको simply, अगर आपके answer में प्रसंग व्याख्या उपसंगार होता है, explanation, तो मुझे सिर्फ प्रसंग चाहिए एक महीने तो, और कुछ करना ही नहीं मेरे को, सिर्फ मुझे प्रसंग लिखके दो, क्योंकि मैं तुम्हारे mind को समझता हूँ, कि जैसी तुमने उसको answer writing की बात कहीं, वो घबराना शुरू कर देगा, और भागो यार, यह तो बहुत बड़ी बात हो रही है, कई बच्चों ने का, sir, अभी हम beginner हैं, अभी answer लिखें क्या, यह सारी myth तुम्हें रोकते हैं आगे बढ़ने से, मैंने का answer लिखो ही मत, answer writing में, answer मार दो, खतम करो, writing शुरू करो यार जो बोल रहे हैं, थोड़ी देर के लिए मानलो कि तुमने सेंटर फ्रेस खाली है, बोली नहीं सकते, तो आप खाली लिखके मुझे बताना, गूंगे होगा, थोड़ी देर के लिए तुम खाली बोल नहीं सकते, अब तुम मुझे लिखके बताओ, तो राइटिंग मेरे मन में भावना है, हम सामने कभी बात नहीं कर पाते थे, मैंने का चिठी लिखो माबाप को, इस से खुबसूरत बात क्या होगी, रैटिंग शुरू करो, और वो जो इंप्रूमेंट उनकी अंदर आनी शुरू हो, वो मार्जिनल गेन से आनी शुरू है, तो लाइफ में क पहले, फिर पांच मिनट पहले, पांच मिनट पहले, जब तक वो समझ पाएगा, तब तक तुम अपना सुलाट उपर कर लोगे, हम क्या करते हैं, हम से गलती क्या हो जाती है, अब जरह देखो, ठीक है, अब गलती क्या होती है, हम क्यों नहीं कर पाते हैं, हम से गलती ये ह बाबा बोल रहे थे का अठारा घंटा पड़ना पड़ेगा, तो पहले पहले सर्क हो जाते हैं, आठ घंटा सोनी का आदत है, अठारा घंटा निकलेगा कहां से, खाएंगे, पीएंगे, ये भी है, फिर अपना मन मार के क्या करें, इस में उतरे हैं, लोगों बताना हम मरव खब के किसी तरीके से तस वारा घंटे टाइम टेबल बनाते हैं, और सोचते हैं, दस घंटा आज, दस घंटा कल, इस तरह करते-करते, साल भर में I become I.S. और टाइम टेबल ही बना लेते हैं, साल भर में I.S. ये हमारा पात होता है, हम ऐसा सोचते हैं, we think like that, कि इस त अच्छा अच्छा नहीं लिखा जा रहा है, सार निउस्वेपर कवर नहीं हो पा रहा है, वो reason यही है, because in our life, actually में हमारा career path ऐसे होता है, एक phase आता है, when you started something, in our mind, हम इस तरह से calculation करते हैं, कि 8 गंटे रोज पढ़ रहे हैं, जल्दी ही मैं I.S. बन जाओंगा, ठीक है, मैं ऐ ऐसे पहुच जाओंगा, और पापा मम्मी आएंगे, गले लगाएंगे, बाबु को लेके घर जाएंगे, बाबु आई एस बन गया, सपनों की दुनिया हो जाएगी, बहुत सब कुछ अच्छा अच्छा होगा, कमरें बैटे बैटे अच्छी सुंदर से लड़की सादी हो यह किताब खरीद लीजिए, आख लगा देगी आपकी जिंदगी में, जल्दी खरीदिये, जल्दी खरीदिये, जल्दी खरीदिये, and you just subscribe it all, हमसे नहीं बजा जाता है कि बीच में क्या है यार, इसको बोलते हैं, valley of disappointment, और यह तुमने अपनी जिंदगी में देखा, कोई ऐ काम शुरू करते हैं, यह मेरे साथ भी उतना है, आपके साथ भी है, हर दिन, मैं तो नए प्रोजेक्स में हमेशा सर पटकता रहता हूँ, ठीक है, तो ऐसा होता है, जनवरी में काम हो जाएगा, होता ही नहीं है, मेरे सारे इस्टोर्ट जो मुझे सुन रहों जानते हैं, पता नहीं किसकी प्रॉबलम, तो वो जो चीजे होती हैं, वो एक्शुल में होती है, हम इसको अपने टाइम टेबल बनाते से हमें, आपने करियर को डिसाइड करते से हमें, इसके बारे बात नहीं करते हैं, मैक्सिमम, दुनिया कहती है, मेरे NLP टीचर ने मुझसे पूछा तो 98% लोग यहीं give up करते हैं, 98% लोग इसी value of disappointment में give up कर देते हैं, छोड़ देते हैं, बहार में जाए अब हमसे नहीं होगा, हमसे अच्छा एंसन नहीं लिखा जाएगा, they accept the situation, they accept the situation, वो हालात को सुईकार कर लेते, जो fighters होते हैं, वो इसके आगे बढ़ जाते हैं, उन्ह करते हैं, they cut the threshold, और जितना उन्होंने सोचा था, उससे अच्छा उनको मिलता है, बहुत कम टाइम में वो अपनी growth कर ले जाते हैं, but most of the, इसी value में, इसको death value भी बोलते हैं, यह सपनों की मृत्यु घाटी है, ज्यादा तर सपने इसी घाटी में दफन कर दिये जाते हैं, आ और यह क्या कहता है, don't make, do list, please made, system, system बनाईए, system of writing, एक क्या होगा, सोने से पहले एक पेज पढ़के सोंगा, एक पेज में क्या हो रहा है, एक पेज में क्या चीज हो रही है, एक पेज में बहुत कुछ हो जाता है, एक simple सा पेज, एक चोटा सा concept, चार flashcard करके सोंगा, कोई बड़ी बात नहीं है, चोटा सा, जाता कुछ नहीं है, लेटे लेटे यार पांच मिन लगेगा, आपको माइंड को प्रेशा देना ही नही से अरे कुछ जल्दी मिल जा भी, एक साल में पुरी ताका जोग दूग दूगा, पुरी जिंदगी बदल के रख दूगा, आप जिंदगी से कुछ चीनने नहीं चा रहे है, आपके माइंड को जड़ा सा भी ऐसास हो गया, कि एनर्जी वेस्ट करो को तुम्हें बठा आप बता दूगा साल भर में कि हम देखो आइस बनके तुम्हें घर उजाड़ देंगे तुम्हा, ऐसे सब बेकार की बाते हैं, यह जो नफरत घड़क चेकर में अपने दिमाग की अनर्जी और तुम फूख लोगे, और कुछ होना जाना नहीं है, इंप्रूव यॉर्सेल बताओ इने दिमाग को की कुछ चेंज कर रहे हो, जब उठने से पहले, जल्दी जो भी पढ़ा है, एक छोटा सा एंसर लिख लेंगे, एंसर नहीं लिख पा रहे हो, तो केवल इंटोड़क्शन लिखेंगे, भाला में गया व्याख्या नहीं आता, उपसंघार नहीं आता ठीक है, एक गाना सुनने की बजाए एक न्यूस सुन लेंगे, बास इतना चोटा सकाम तो लेंगे, सिंपल सा, इस चोटे चोटे चेंजिस करने हैं, आठ घंटे का टाम टेबल, चार घंटे हैं, आठ घंटे का टाम टेबल नहीं बन पाएगा, नहीं बन पाएगा तो नही तर दोलाज पर दुबारा नहीं करेंगा आज आज खाली गूमेंगे भीर दिन उसको फिर बेकूप बना ऐस्क एज दुड़ा नार थोड़ा से लिका आज एक पस एडिटोरियल का तो चार पॉंट लिग लिखे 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 लिए बस कुछ करने ही रहा है प बारा बारा पहुंचो तो, when you repeat your actions, when you repeat your actions, it becomes habit. जब आप अपने कारियों को बार बार repeat करते हो, तो ये आदतों में बदल जाते हैं. And your habit is the basic fundamental for your success. और ये जो तुमारी आदते हैं, ये ही तुमारे success, ये ही तुमारी सफलता का अधार है. मूल मंत रहिए, अपने time table को चेंज करो, ठीक है, change word ही मत करो, अपने आपको change का आदेश ही मत दो, improvement का आदेश ही मत दो, improve करना है. इंप्रूब करना है, लिस्ट बनो, किस-किस चीज में, कोई जिसका वजन जादा है, वो अपना वजन घटाने के लिए काम करें, तो आप थोड़ा सा exercise, पांच मिनट खाली ज़्यादा बढाऊंगा, regular करूंगा सिर्ट पांच मिनट, ज़्यादा कुछ नहीं, और चार रो ही है, बस यही करूंगा, वो जो रोज मटर पनीर उड़ रहा था, उसमें थोड़ा ओयल कम कर दूंगा, पता ही जलेगा, एक धकन के वज़ाए आधा चम्मा जालूँगा, बस धीरे-धीरे चेंजिस होंगे, धीरे-धीरे इंप्रूमेंट होगा, and then you find for the long time, you became what you want to be, यह इस समय के साथ आप परिवर्तित हो जाओगे, जो बनना चाहते हो, वो पहुंच जाओगे, that is very important, और conceptor में हम यही करते है, मेरा message बिल्कुल clear है, हम यह नहीं कहेंगे, तो इसलिए दो साल का batch हमने बनाया है, दो साल का batch ही है हमारा, उसका reason क्या है, उसका reason simply यही है, कि suddenly हम आप चेंज करने जाएंगे, तो प्रेश हो जागे, पढ़ भी ले, लिख भी ले, बोल भी ले, परस्नालिटीम चेंज कर ले, घंटों फोकस भी कर ले, घंटा कुछ नहीं होना है, ठीक है, हमें क्या करना होता है, I know your mind, कि यह बदलाओ, समय के साथ, कई लोगों पुछा दो साल का क्यों रखा आपने, दो लेबल में क्यों रखा आपने, एजुकेशन पर फोकस करेंगे, जोगरफी, हिस्टी पढ़ाईए, तुम्हारा माइड चेंज, जैसी वर्ड तुमा आओगे, प्रेशर आएगा, तूटकर खतम हो जाओगे, तुम तो अकेले हो, सौसों 500-500 लोगों को हर साल देखता हूं, वो रणचोड़दार चाचान भाग जाते हैं वहां से, मैदान छोड़के, तो वो नहीं होना चाहिए, तो इन दाट केस, आप स्टेप बाई स्टेप चलना शुरू करें, क्लियर है?